तोई बीजेपी नेता सपा और बसपा गजबंधन को बेमिल खरार के रहे हैं वही ओम प्रकाश राजबर का कहना कि हमारे लिए जनता ही सर्वोपरी है और हम जनता के लिए काम करते हैं आगे करेंगे हमने किसी से ड़रने की जरूरत नहीं कोशिस तो जरूर सारे मिल करके कर रहे हैं लेकिन सफलता उनको इसलिए नहीं मिलेगी कि जिसका लच है अगर उनका लच ही होता कि हम हिंदुस्तान को दुनिया में बिसेश अस्थान दिलाएंगे हम हिंदुस्तान से गरीबी मिटाएंगे हम हिंदुस्तान से बरष्टा चार मिटाएंगे तमाम अनिक भी सैसे हैं उनका लच्छ देश के लिए होता है देश की जंता कि लिए होता है उनका साथ देश की जंता देती है। वोदा और 2017 में बनाये थे उससे भी बुरे हालात 2019 में इनको देखने पड़ेंगे क्योंकि उत्तर प्रदेश की जनता बड़ी जागरू जनता है। जनता ने हमको चुन के भेजा है। हमारे कहने पर सवासो सीट जितवाया है पुरवन्चल में। तो हमको भेजा है लड़ने के लिए कि भगेडू भागने के लिए। लड़ने के लिए। साल में सारकार में रहके कैबिनेट मिनिस्टर गरीब कमजोर पिछणों के आवाज बन करके अगर कोई नेता लड़ रहा है। तो उसको आप भगेडू साबित करना चाहते हैं। जनताने लड़ने के लिए भेजा मैं लड़ रहा हूं। हिम्मत नहीं है किसी के पास सच कहने की। सच कहना अगर बगावत है तो समझ लोगों प्रिकास राजवर भागी है।